Hello students, today we will read lesson six of EVS Story of Fire. यानी कि हम आज इसमें आग के बारे में स्टोरी पढ़ेंगे कि आग कैसे सबसे पहले डिस्कवर की गई, कैसे खोजा गया उसे और अब तक उसका क्या क्या डेवलपमेंट हुआ है। The early man who lived on earth was unlike us. Earth पर जो बहुत सालों पहले अर्ली मैन रहा करते थे, आदि मानव रहा करते थे, वो हमारी तरह नहीं थे। उनकी लाइफ हमारी लाइफ से बहुत ज़्यादा डिफरेंट थी, क्योंकि वो जंगलों में घूमते थे, जंगलों में रहते थे और वो इधर से उधर एक से दूसरी जगह खाने की तलाश में घूमते रहते थे और वो प्लांट्स के फ्रूट्स जो होते थे, जंगली फ्रूट्स और रूट्स जो होती थी, उनको खा कर अपना गुजारा करते थे। कभी कभी वो एनिमल्स को भी मारते थे, एनिमल्स का शिकार करते थे उनके फ्लैश के लिए, उनके मांस के लिए। लेकिन उनको पता नहीं था कि खाना कैसे पकाया जाता है, तो इसलिए वो कच्चा ही खाते थे जो कुछ भी खाते थे। He developed weapons and tools as he found it difficult to get food with bare hands. धीरे धीरे उसे समझ में आने लग गया कि हम हाथ से शिकार नहीं कर सकते, हाथों से खाना नहीं मिल सकता हमें खाली हाथों से। तो उसने धीरे धीरे पत्थरों से हथियार और औज़ार बनाने शुरू करे। वेपन्स मतलब हथियार और टूल्स मतलब औज़ार। अलग अलग टाइप के वो हथियार और औज़ार बनाता था और उन वेपन्स को, उन हथियारों को वो अपनी नीड के हिसाब से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से नुकीला कर देता था, शार्प कर देता था। तो ये उसका सबसे पहला स्टेप था प्रोग्रेस की तरफ, उन्नति की तरफ। The invention of stone weapons helped early man to fight with wild animals. तो उसने जो स्टोन के, पत्थरों के वेपन्स बनाए थे, हथियार बनाए थे, उनके इन्वेंशन की, उनके इन्वेंशन से अर्ली मैन ने जंगली जानवरों से लड़ना तो सीख लिया था, उसमें हेल्प की थी, लेकिन अभी भी उसको खाने की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं पता था, क्योंकि उसको अभी भी नहीं मालूम था कि खाना कैसे पकाया जाता है, तो वो कच्चा ही खा लेता था। लेकिन कुछ समय बाद उसने ये ऑब्ज़र्व किया, उसने ये चीज़ नोटिस करी कि जब भी जंगल में आग लगती थी, अपने आप जो आग लग जाती ना गर्मी की वजह से जंगल में, तो जब भी जंगल में आग लगती थी तो जंगली जानवर उस आग से डरते थे और उससे भागते थे। और फिर अचानक एक दिन उस उसने अर्ली मैन ने आग में जला हुआ एक एनिमल का फ्लैश खाया, तो उसको टेस्ट किया तो उसे लगा कि इस जले हुए यानी कि भुने हुए फ्लैश का टेस्ट तो हमारे कच्चे वाले से ज़्यादा अच्छा होता है। तो अब उसे इच्छा हुई कि अब हम भी ऐसे भुना कर जला कर खाएंगे फायर के ऊपर। लेकिन अभी भी उसको ये नहीं पता था कि फायर कैसे जनरेट की जाए, कैसे आग लगाई जाए। तो वो सोचने लगा और ढूंढने लगा कि किस तरीके से आग लगाई जा सकती है। और सडनली एक दिन ऐसा हुआ होगा कि उसने जब दो पत्थर के टुकड़ों को आपस में रगड़ा होगा, तब उसने देखा होगा कि उसमें से चिंगारी निकल रही है। फिर उसे धीरे धीरे पता चला होगा कि ये जो चिंगारी है, अगर हम सूखे पत्तों में लगा दें तो वो आग में कन्वर्ट हो सकती है, उससे आग लग सकती है। और धीरे धीरे उसको ये भी पता चला कि जो स्टोन पत्थर के जो टुकड़े हैं सिर्फ उनसे ही नहीं बल्कि लकड़ी की हेल्प से भी फायर प्रोड्यूस हो सकती है। तो जब वो आग जलाता था तो उसको जलाए रखने के लिए उसमें लकड़ी के टुकड़े डाल दिया करता था। स्लोली जब वो फायर उसने जलानी सीख ली, उसके काम करना शुरू कर दिया, तो धीरे धीरे उसका जो डर था फायर के लिए कि आग से उसको पहले डर लगता था, वो भी चला गया। और उसे पता चला कि ये जो फायर है वो उसके लिए कितनी ज़्यादा यूज़फुल है, कितनी ज़्यादा काम की चीज़ है। यूजेस ऑफ Fire, Fire के क्या क्या यूजेस थे? तो ऐसे बहुत सारे यूजेस थे जिसका एडवांटेज अर्ली मैन ने लिया और फायर की जो डिस्कवरी थी वो उसकी लाइफ में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित हुई, बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुई उसकी लाइफ। तो कौन कौन से यूजेस थे? Once while striking two stones, early man found that he could ignite fire. तो जब दो पत्थरों को रगड़ कर आपस में आग जल सकती थी तो उसे सबसे पहले तो ये पता चला कि जो रॉ फ्लैश था, जो कच्चा मांस होता था एनिमल्स का, उससे ज़्यादा अच्छा टेस्ट कुक्ड फूड का होता था। मतलब आग पर पकाए जा, पकाकर या भूनकर जो फ्लैश होता है उसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा था। तो अब उसे खाना भी पकाना आ गया और खाना ज़्यादा टेस्टी भी हो गया, डिलीशियस भी हो गया, क्योंकि उसे आग जलाना आ गया था। ये हो गया पहला फ़ायदा। दूसरा फ़ायदा ये हुआ कि जब भी अर्ली मैन ने ऑब्ज़र्व किया कि जब भी जंगल में आग लगती थी तो एनिमल्स हमेशा भाग जाते थे उस आग से डर कर, तो इससे उन्हें पता चला कि एनिमल्स जो होते हैं वो आग से डरते हैं। तो इसकी वजह से अर्ली मैन को वाइल्ड एनिमल्स को भगाने में, जो जंगली जानवर उनको मार सकते थे अर्ली मैन को, उनको भगाने में बहुत ज़्यादा हेल्प हुई। तो फायर जो थी वो ना सिर्फ एनिमल्स को भगाने में हेल्पफुल थी बल्कि एनिमल को पास आने में भी, पास आने से भी रोकती थी, क्योंकि वो आग के पास आने से डरते हैं। तो इसलिए एनिमल्स जो थे वो उनका शिकार भी वो आसानी से करने लगा फायर की हेल्प से। ये हो गया दूसरा एडवांटेज। Now third advantage ये था कि ये डिस्कवरी ऑफ Fire की वजह से ही हुआ था कि मैन अपनी लाइफ को और कंफर्टेबल बनाने के बहुत सारे आइडिया सोचने लगा कि मैं और क्या काम कर सकता हूँ फायर से। तो वो अपने आप को सर्दी के सीज़न में, कोल्ड वीदर में वार्म रखता था, आग जलाकर वो अपने आप को गर्म रखता था। और जिस गुफा में या जिन गुफाओं में वो रहते थे उनमें लाइटिंग भी हो जाती थी फायर की हेल्प से। तो पहले क्या होता था, वो सनलाइट पर डिपेंड करता था, जब तक सूरज की रोशनी चमकती थी तभी तक उसे रोशनी मिलती थी। लेकिन अब उसने क्योंकि आग जलाना सीख लिया था तो वो रात में भी आग जलाकर रोशनी कर सकता था।
Day by day fire has changed its face. तो उस टाइम से अब तक हम देखते हैं तो फायर का यूज़ बहुत ज़्यादा चेंज हो चुका है या फिर बहुत ज़्यादा हम आगे के स्टेप में बढ़ चुके हैं। तो फायर का जो यूज़ था, मैन ने जो फायर को यूज़ करना स्टार्ट किया, वो उसकी प्रोग्रेस में, उस, उसकी उन्नति में, उसके डेवलपमेंट का सबसे पहला स्टेप था, सबसे पहला कदम था। तो जैसे जैसे टाइम पास होता गया वैसे वैसे फायर को और दूसरे बहुत सारे यूजेस, बहुत सारे पर्पसेस के लिए, कामों के लिए यूज़ किया जाने लगा। जैसे कि रेलवे इंजन्स और मशीन्स जो थी वो वो भी फायर से ही चलनी स्टार्ट हुई थी स्टार्टिंग में। तो ये थे uses of fire. Now we will do the exercise. Second question है fill in the blanks. Like other animals early man too was afraid of dash. तो बाकी जानवरों की तरह अर्ली मैन भी किस चीज़ से डरता था? फायर से। Life of the early man was very difficult from what it is dash. Early man की लाइफ किसकी लाइफ से डिफरेंट थी? हमारी लाइफ से, तो ours. Fire was man's first great dash. Fire को इंसान की पहली क्या मानी जाती है? डिस्कवरी, खोज मानी जाती है। State true or false, the early man lived in the houses made of bricks. Early man ईंट से बने हुए घरों में रहता था? No, false. Early man made weapons with the help of machines. Early man machine की हेल्प से वेपन्स बनाता था, हथियार बनाता था? No, false. The early man found the burnt food tastier than the raw food. Early man को पता चला कि जो जला हुआ खाना होता है वो कच्चे खाने से ज़्यादा टेस्टी होता है। True. The early man kept the animals away with the help of fire. Early man आग की हेल्प से, फायर की हेल्प से जानवरों को दूर रखता था, दूर भगा देता था। True. Fire is also used in railway engines and machines. Fire को रेलवे इंजन्स और मशीन्स में भी यूज़ किया जाता है। ट्रू।